प्रॉब्लम में पड़े रहने से अच्छा है कि हम उठे और देखें प्रॉब्लम कहाँ है और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश की करें। तो hey guys, welcome back to the channel success stories. तो चलिए बात करते हैं आज फिर से Saira sattani के ऊपर। जैसे कि मैंने अभी बोला कि प्रॉब्लम में पड़े रहने से अच्छा है कि हम उठें और अपनी दिमाग से काम लें और उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करें कि वो प्रॉब्लम क्यों आई है। तो ऐसा ही कुछ किया है Saira sattani ने। जैसे कि आप लोगों को पता है कि उनके लाइफ में कुछ ऐसा मैटर चल रहा है जो कि सोशल मीडिया पे जग जाहिर है और काफ़ी दिनों से वो इस चीज़ को लेकर परेशान थी, दुखी होती थी और बहुत सारी वीडियोस में उनका रोना भी आपको देखने को मिलता था। लेकिन अभी रिसेंटली उन्होंने उन सब चीज़ों को पीछे छोड़ते हुए एक डिसीज़न लिया है और वो डिसीज़न बहुत ही अच्छा है। यानी कि जो उनके लाइफ में प्रॉब्लम्स शुरू हुई है उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का एक डिसीज़न है। जैसे कि उन लोग, आप लोगों को पता है कि सारी प्रॉब्लम की जड़ surat से है, यानी कि जो भी उनके लाइफ में स्टार्ट हुआ है वो surat से स्टार्ट हुआ है। तो अभी रिसेंटली वो surat पहुंच चुकी है। अब वो surat क्यों गई है वो हम आगे आने वाली आगे की वीडियो में शेयर करेंगे और जानेंगे और थोड़ी कोशिश करेंगे कि वो क्यों आई है। तो अभी चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि जो आ, उनका हस्बैंड है वो surat से ही है और अभी वो surat में ही है उनको छोड़ के। तो अभी Saira sattani surat पहुंच चुकी है और वो क्यों आई है, तो एक चीज़ है कि जो 15lakhkamatter हुआ था वहाँ वो जो एफआईआर दर्ज हुई थी, यानी कि ayub sheikh बोलते हैं कि उन्होंने 15 लाख रुपए दे दिए हैं, लेकिन rehanaboss कंटिन्यू उनके ऊपर वो एलिगेशन लगा रही थी कि उन्होंने पैसा नहीं दिया है और saira sattani को वो कंटिन्यू सोशल मीडिया पे डिफेम कर रही थी। तो इसके चलते जो उन्होंने एफआईआर दर्ज की थी वो surat में है, ठीक है। तो वहाँ पे जो एफआईआर दर्ज हुई थी वो गुजराती लैंग्वेज में थी, यानी कि जो भी गुजरात या surat में जो लैंग्वेज यूज़ होती है उसमें थी। तो ayub sheikh ने बोला था कि उन्होंने कर दिया है, लेकिन वो मैटर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा था। तो एक वो चीज़ के लिए वो surat पहुंची है। दूसरी है उनके बेटे के ऊपर भी एक एलिगेशन लगा है, एक केस चल रहा है या फिर एक कंप्लेंट फाइल हुई है जो कि surat में ही हुई है। तो वो उस मैटर को लेके भी surat में रुक गई है और आने वाली दिनों में ये मैटर हमें सॉल्व होता हुआ नज़र आएगा और जो स, जो भी सच है वो सामने आएगा। क्योंकि जब तक हम प्रॉब्लम्स में जाते नहीं हैं, देखते नहीं हैं, तो प्रॉब्लम समझ नहीं आती है कहाँ से आ रखी है। बस बातें देखो, आपको पता है कि जैसे Saira sattani भी कुछ बातें रखती है तो उसी के ऊपर ayub sheikh भी बहुत सारी बातें गोल गोल घुमा के रखते हैं। तो अब इन सब चीज़ों को बातों के सिलसिले से बाहर निकल के अभी Saira sattani ने एक स्टैंड दिया है। और तीसरी बात है कि मुझे लगता है कि Saira sattani अभी ayub sheikh से भी मिलने गई है और वो फेस टू फेस मिलके बातचीत करेंगे और लीगली तरीके से वो बातचीत करेंगे। और एक और चीज़ है कि वो Saira sattani हो सकता है कि ayub sheikh की जो पहली फैमिली है उनसे भी मिलने गई होंगी, ayub sheikh के बैकग्राउंड के बारे में जानने के लिए, क्योंकि ayub sheikh ने इन दिनों में saira sattani को सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा डिफेम किया है और अपनी पहली फैमिली को उसने बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ की है। और जबकि उन्होंने अपनी पहली फैमिली को छोड़ दिया था और ayub sheikh के जो फादर हैं उन्होंने भी ayub sheikh को उनके घर से निकाल दिया गया, निकाल दिया था। तो अभी उनका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो कैसे है, क्या उनके रिलेशन है पहली फैमिली के साथ, ये वो सब जानने के लिए भी शायद saira sattani surat पहुंची है। तो वो तो उनकी आने वाली वीडियो में हमें सब समझ आ जाएगा, क्योंकि अभी अब बातें सब सामने होगी, अभी बातें नहीं प्रूफ्स के साथ सामने होगी, सिर्फ बातों के सिलसिले नहीं, अभी प्रूफ्स के साथ सारे जो सच है, 15 लाख का जो मैटर है, आमीन के ऊपर जो केस हुआ है और जो भी ayub sheikh की सच्चाई है, जो कि वो अपनी फैमिली को लेकर बोलते हैं या फिर गोल्डन ग्रुप के साथ वो क्यों जाके मिले हैं, जो भी या मिली जुली चाल है सबकी saira sattani को फंसाने के लिए, जो भी जो मैटर है वो अभी आने वाले दिनों में सॉल्व हो जाएगा। और तब तक आप भी मेरी वीडियोस में बने रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि मैं आगे आने वाली वीडियोस में बहुत सारे कमेंट के जवाब भी दूंगी जो मुझे मिले हैं saira sattani को लेके, तो मैं उन सब कमेंट्स के जवाब दूंगी। तो गाइज़ यहाँ पे मैं एक और चीज़ क्लियर करना चाहती हूँ कि मुझे इतना अच्छा बोलना नहीं आता है, इतना अच्छा एक्सप्लेन करना नहीं आता है, लेकिन मैं फैक्ट के साथ चीज़ें रखती हूँ। आप वो भी देख लिया कीजिए, वीडियो को ध्यान से देखें मैं क्या बोलना चाहती हूँ, क्या मेरा जो मैं टॉपिक है, क्या मेरा मुद्दा है वो सामने रखती हूँ, क्योंकि मेरा कुछ भी पर्सनल नहीं है, ना मेरे saira sattani मैम के साथ कुछ पर्सनल है, ना ayub sheikh के साथ पर्सनल है। हम सोशल मीडिया पे है तो सिर्फ यहाँ पे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए है, और जो चीज़ें हमें, जिनको हम देखते हैं, यानी कि saira sattani मैम को मैं काफ़ी टाइम से देखती थी तो मुझे उनके वीडियोस अच्छे लगते थे, तो मैं उनके ऊपर बात कर रही हूँ जो मुझे सही लगता है, जो मुझे गलत लगता है। तो आगे आने वाली वीडियोस में हम कमेंट के ऊपर भी डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या कमेंट है, ऐसे कमेंट के जवाब हम, मैं कैसे देती हूँ। तो वीडियो में बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.